हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आर केनिटिंग क्रियेशन देखे फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए टू कलर का बहुत ही प्यारा सा और सुन्दर सा स्वेटर डिजाइन ले के आए हूँ तो देखे फ्रेंड्स टो कलर की मैंने ये वूल ली है और ये टैन नमबर की निडल ली है ये करीम कलर लिया है और एक गरीन कलर लिया है इससे हम बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनाएंगे ये मेरी वर्द्मान वाली बेबी वूल है अगर आप इसको वर्द्मान में ओस्वाल में गंगा में रैबिट में बनाना चाहते हैं तो आप 10 नंबर की सलाई यूज कीजीगा और आप इसको 3 प्लाई में बुनना चाहते हैं तो आप यहां पे 9 नंबर की सलाई यूज सा डिजाइन बनके आएगा तो चलिए अब हम अपना डिजाइन बनाना शुरू करते हैं तो इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहां पर यह चोदा के मल्टिपल फंदे डाले हैं चोदा फिर से चोदा फिर से चोदा फिर से चोदा फिर से चोदा लास्ट में हमारा एक रहना चाहिए तो हमारे डिजाइन बहुत ही अच्छे से अर्जेस्ट हो जाएगा मैंने ये कि एक उल्टे एक सीधी अबोर्डर बनाया है और फिर एक स्लाई सीधी तरफ से सीधी और एक स्लाई उल्टी तरफ से उल्टी अगर आपने किसी प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हैं तो आप बैक साइड से फंदे बढ़ा लीजिएगा क्योंकि सीधी तरफ से हमारा डिजाइन बनना शुरू हो जाएगा चलिए तो फ्रेंड्स डिजाइन बुनना शुरू करते हैं बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो तीजाइन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और फ्रेंड्स ग्रूप में शेर कीजिए चलिए तो फ्रेंड्स इसको ब करेंगे फिर तीन फंदे हम करीम के बनाएंगे तो टोल हमारे यहां पर यह चार फंदे बन जाएंगे तीन क sack और चार फिर एकवंदा गरीन का बनाएंगे फिर पाच फंदे करीम के बनाएंगे एक दो maps तीन, चार, और पाँच, फिर से एक फंदा गरीन का बनाएंगे, फिर चार फंदे करीम के बनाएंगे, एक, दो, तीन, और चार, तो देखें फ्रेंट्स, यह यहाँ पे एक एच्ट इस फंदे को छोड़ के स्टार्टिंग के, और इन फंदों को हम फिर से रिपीट करेंगे तीन उल्टे, एक सीधा, तीन फंदे करीम कलर के, एक फंदा गरीन का, पांच फंदे फिर करीम के, एक गरीन का, चार फिर करीम के तो फर्स्ट फंदे को छोड़ के इन फंदों को फिर से रिपीट करेंगे तो फिर से तीन फंदे करीम के, एक, दो, तीन, फिर एक फंदा फिर से गरीन का, फिर से पाँच फंदे करीम के, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर से एक फंदा गरीन का, इसको ऐसे थोड़ा सा लूज रखेंगे, ऐसे एकठा नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा डिजाइन शुकूर जाएगा, फिर से चार फंदे करेंगे, दो, तीन और चार, तो देखें फ्रेंट्स, यहां से लेके यहां तक फिर से इसको दोबारा से रिपीट करेंगे, दो रिपीट हमारे कमपलेट हो चुके हैं, फिर से तीन फंदे करेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे करेंगे, फिर से एक फंदा गरीन का, एक, फिर से पाच फंदे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, फिर से एक फंदा गरीन का, फिर से चार फंदे करीम के एक दो तीन चार फिर से हम रिपीट करेंगे यहां से यह तीन फंदे या आप स्टार्टिंग से लगा ले एक फंदा छोड़ के और यहां तक इन फंदों को हम बार बार रिपीट करेंगे इन फंदों को तो फिर से तीन फंदे करीम के, एक, दो और तेन, फिर एक फंदा गरीन का, फिर पाँच फंदे करीम के, एक, दो, तेन, चार और पाँच, फिर एक फंदा गरीन का, पाँच फंदे करीम के, एक गरीन का, लास्ट में फिर हमारे चार फंदे करीम के, एक, दो, तेन, और चार, तो ये हमारी फर्स्ट रो बन के कम्प्लिट हुए, अब आएंगे हम, अब सेकेंड रो, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन करीम के, एक, दो, तीन, फिर दो गरीन के, एक, दो, फिर से तीन करीम के, एक, दो, और तीन, फिर से दो गरीन के, एक, और दो, फिर से चार करीम के, एक, दो, तीन, और चार, तो सेगिंड रो है, इस एक फंदे को छोड़के, और इन फंदों को फिर से रिपीट करेंगे, तो तीन, दो, पाँच, और तीन, आठ, और दो, दस, चार, चोदे, तो इस चोदे फंदों में डिजैन चलता जाएगा, एक फंदे को छोड़के, इ फिर दो फंदे गरीन बनाएगे, एक, दो, फिर से तीन फंदे करेंगे, एक, दो, तीन, फिर से दो गरीन बनाएगे, एक, दो, फिर से चार करेंगे, एक, दो, तीन, और चार, दो रिपीट हमारे कम्पलिट हुए, यहां से लेके और यहां तक फिर से ले इन चौदा फंदों को रिपीट करेंगे फिर आगे भी हम ऐसे ही करते जाएंगे तो तीन फंदे करिम बनाएंगे फिर दो गरिन बनाएंगे एक सब्सक्राइब करते दो फिर शेटीन फंदे गरीन बनाएंगे, फिर से चार फंदे करीम बनाएंगे, तीसरा रिपीट हमारा कम्पलिट हो गया, अब फिर से इसे को रिपीट करेंगे, इन तीन फंदों को लेके यहां से यहां तक फिर से रिपीट करेंगे, फिर से तीन फंदे एक, दो, तीन फंदे क्रीम दो फंदे फिर से गरीन एक और दो फिर से तीन फंदे क्रीम एक और दो और तेन फिर दो फंदे गरीन एक और दो और लास्ट के हमारे फिर से चार फंदे क्रीम के आ जाएंगे तो सेगिंड रो हमारे बन के कम्पलेट हुई अब आ गई हम थर्ड रो में सीधी तरफ फर्स्ट फंदा स्लिप करेंगे थर्ड रो सीधी साइड फिर से तीन फंदे करीम बनाएंगे एक, दो, और तेन तीन फंदे फिर से ग्रीन के बनाएंगे एक, दो, तेन फिर से एक फंदा करीम का बनाएंगे फिर तीन फंदे ग्रीन के बनाएंगे एक, दो, तेन फिर चार फंदे करीम के बनाएंगे एक, दो, तीन, चार तो देखें फ्रेंट्स इस एक फंदे को छोड़के इन ही चोदा फंदों को फिर से रिपीट करेंगे तो तीन फंदे करीम, एक, दो, और तीन, फिर तीन फंदे गरीन के, एक, दो, तीन, फिर एक फंदा करीम का, फिर से तीन फंदे गरीन के, एक, दो, तीन, फिर से चार फंदे करीम के, एक, दो, तीन, और चार, तो देखें फ्रेंट्स, यह एक फंदे को छोड़ के, स्टार्टिंग के यह चोदा फंदे, इन्ही को फिर से रिपीट करेंगे, फिर आगे ही ऐसे दो रिपीट हम फिर से कम अब आ गई हम चोथी सलाई में बैक साइड में, तो एक फंदा हम यहां पे करीम बनाएंगे, फिर तीन फंदे हम गरीन के बनाएंगे, एक, दो, और तेन, फिर से एक फंदा, तीन फंदे करीम के बनाएंगे, एक, दो, तेन, फिर एक फंदा गरीन का बनाएंगे, फिर तीन फंदे करीम के बनाएंगे, एक, दो, तेन, फिर से तीन फंदे गरीन के बनाएंगे, एक, दो, तेन, फिर से एक फंदा करीम का बनाएंगे, अब देखें फ्रेंट्स, स्टार्टिंग के फंदे को छोड़के इन ही 14 फंदों को फिर से रिपीट करेंगे 3, 3, 6, 3, 9, 3, 4, 12, 12, 12, 14 14 फंदों को एक फंदे को छोड़के इन ही को फिर से रिपीट करेंगे तो फिर से तीन फंदे, एक, दो, तीन ग्रीन, और तीन फिर से क्रीम, एक, दो, तीन, फिर से एक फंदा ग्रीन, फिर से तीन फंदे क्रीम, एक, दो, तीन, फिर से तीन फंदे ग्रीन, एक, दो, तीन, फिर से एक फंदा करेंगे तो देखे फ्रेंट स्टार्टिंग का एक फंदा छोड़के यहां तक एक रिपीट है आगे फिर दूसरा रिपीट है तो इसी को ऐसे ही हम बार-बार बनाते जाएंगे अब आगए सीधी तरफ पांच मिशलाई में तो एक फंदा हम यहां पर स्लिप करेंगे और एक फंदा फिर क्रीम का बनाएंगे तो दो बन गई फिर से दो फंदे गरीन के बनाएंगे एक और दो फिर से दो क्रीम के बनाएंगे एक और दो फिर से तीन गरीन के बनाएंगे ए एक दूर तीन फिर से दो फंदे क्रीम के बनाएंगे एक दो फिर से दो फंदे गरीं के बनाएंगे एक दो दो फंदे फिर से क्रीम की बनाएंगे तो दिखे फ्रेंड्स, एक फंदे को छोड़के और इन चोदा फंदों को हम बार बार रिपीट करेंगे तो फिर से एक बार फिर से यही रिपीट करेंगे एक क्रीम, दो ग्रीन, एक क्रीम, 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 एक क्र और फिरसे 2 फंदे क्रीम, तो 2 रिपीट कंपलिट होए, फिरसे 3 और आगे 4 आजेवी, एक फंदे को छोड़ के, और 14 फंदो का रिपीट बार-बार करते जाएगे, ताब आगई हम back side में छटेश लाई में, तो एक फंदा हम slip करेंगे और दो फंदे फिर बनाएंगे एक और दो, दो फंदे करीम के बनाएंगे, एक फंदा गरीन का बनाएंगे, फिर से एक फंदा करीम का बनाएंगे, फिर से दो फंदे गरीन के बनाएंगे, एक दो, फिर से एक फंदा करीम का बनाएंगे, फिर से दो फंदे गरीन के बनाएंगे, एक और दो, फिर से एक फंदा क्रीम का बनाएंगे फिर से एक गरीन का बनाएंगे फिर से तीन फंदे क्रीम के बनाएंगे एक, दो, तेन तो देखें फ्रेंट्स एक फंदे को छोड़ के और इन चोदा फंदों को बार बार रिपीट करेंगे तो फिर से दो फंदे क्रीम, एक ग्रीन, एक क्रीम ऐसे ही बुनते हुए एक को छोड़के 14 फंदों को फिर से रिपीट करेंगे फिर से दो फंदे क्रीम, एक फंदा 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 क्रीम, एक एक फंदा ग्रिन और फिर से तीन फंदे क्रेम तो ऐसे ही करते हुए बार बार रिपीट हम कम्प्लीट करेंगे। दो रिपीट कम्प्लीट हुए आगे फिर ऐसे ही करेंगे। एक फंदा छोड़के स्टार्टिंग के चोदा फंदों को फिर से रिपीट करेंगे। अब आगए सीधी तरब सातमी स्लाई में, तो एक फंदा स्लिप करेंगे और फिर से तीन फंदे क्रीम बनाएंगे, एक दो और तेन, दो फंदे गरीन के बनाएंगे, एक दो, फिर एक फंदा क्रीम का बनाएंगे, एक फंदा गरीन का बनाएंगे, एक फिर क्रीम का दो फिर गरीन के बनाएंगे एक और दो फिर चार फंदे करीन के बनाएंगे एक दो तीन और चार तो देखें फ्रेंट्स ध्यान दीजिएगा एक फंदे को छोड़ के इन 14 फंदों को फिर से रिपीट करेंगे इनहीं को रिपीट करते करते इस सलाई को पूरा करेंगे एक फ तीन फंदे क्रीम, एक, दो, तेन, दो फंदे फिर से गरीन, एक, दो, फिर एक फंदा क्रीम, फिर एक फंदा क्रीम, फिर एक फंदा क्रीम, फिर दो फंदे गरीन, फिर चार फंदे क्रीम के, तो दो repeat complete हुए ऐसे ही हम आगे पूरा करेंगे स्टार्टिंग के एक फंदे को छोड़ के और यह यहां तक 14 फंदे बार बार repeat करते जाएंगे अब आगए back side में 8 में तो एक फंदे को slip करेंगे और फिर से दो फंदे क्रीम बनाएंगे एक दो फिर से एक फंदे गरीन का बनाएंगे फिर से एक क्रीम बनाएंगे फिर से दो फंदे गरीन के बनाएंगे एक और दो फिर से एक क्रीम का बनाएंगे फिर से दो गरीन के बनाएंगे एक और दो फिर से एक करीम का बनाएंगे और फिर एक फंदा गरीन का बनाएंगे तो देखे फ्रेंट्स और तीन फंदे फिर करीम के बनाएंगे दो तीन तो देखे फ्रेंट्स एक फंदे को छोड़ के स्टार्टिंग के और इन चोदा फंदों को फिर से रिपीट करेंगे इनहीं को बार बार रेपीट करते जाएंगे दो करीम एक गरीन फिर से ऐसे ही बनाएंगे दो क्रीम के, एक फंदा ग्रीन का, फिर एक फंदा क्रीम का, फिर दो फंदे ग्रीन के, एक, दो फिर से एक फंदा क्रीम का, दो फंदे फिर से ग्रीन के, दो फिर से एक क्रीम का, फिर एक ग्रीन का, फिर से तीन फंदे क्रीम के तो दो repeat हमारे complete हो चुके है तो यहां से लेके और यहां तक इन फंदों को बार-बार repeat करेंगे तो ऐसे ही इसको आगे complete करेंगे अब आगे सीधी तरफ नो मिसलाई में तो देखें friends एक फंदे को slip करेंगे फिर एक फंदा करीम बनाएंगे फिर से दो फंदे green के बनाएंगे एक और दो फिर दो फंदे करीम के बनाएंगे एक दो फिर से तीन फंदे green के बनाएंगे एक दो तीन फिर से दो फंदे करीम के बनाएंगे एक दो फिर से दो फंदे green के बनाएंगे एक दो फिर से दो फंदे क्रीम के बनाएंगे एक और दो तो देखे फ्रेंट्स एक फंदे को छोड़ के स्टार्टिंग के और आगे के इन फंदों को 3, 3, 6, 3, 9, 3, 4, 12, 12 एक फंदे को छोड़ के इनी फंदों को बार बार रिपीट करेंगे अब आगई हम बैक साइड में दसमी स्लाइपर तो एक फंदा हम यहाँ पे स्लिप करेंगे और तेन फंदे हम गरीन बनाएंगे एक दो तेन फिर तेन फंदे क्रीम बनाएंगे एक दो तेन फिर से एक फंदा गरीन बनाएंगे फिर से तीन फंदे क्रीम बनाएंगे एक दो तेन फिर से तीन फंदे गरीन बनाएंगे एक दो तेन फिर से एक फंदा क्रीम बनाएंगे तो देखे friends यहां से 1 फंदे को छोड़के इन 14 फंदों को 3, 3, 6, 3, 9, 3, 4, 12, 24 एक फंदे को छोड़के और 14 फंदों को बार बार रिपीट करेंगे अब आ गए सेधी तरफ 11 स्लाइब में तो 1 फंदा यह slip करेंगे और 3 फंदे फिर क्रेम बनाएगे तो टोटल यहां पे चार फंदे बन जाएंगे तो तीन फंदे क्रीम चार बन गए टोटल फिर से तीन फंदे ग्रीन बनाएंगे एक, दो, तीन फिर से एक फंदा क्रीम बनाएंगे फिर से तीन फंदे ग्रीन बनाएंगे एक, दो, तीन और फिर से चार फंदे करीम बनाएंगे एक दो तीन और चार तो देखे फ्रेंट्स एक फंदे को छोड़के इन ही फंदों को हम बार बार रिपीट करेंगे तो इन ही फंदों को फिर से बनाएंगे, एक फंदे को छोड़ेंगे और इन-14 फंदों को बार-बार रिपीट करेंगे. अब आगए हम बैक साइड में बार्मे सलाइमे, तो एक फंदे को हम स्लिप करेंगे और 3 फंदे फिर बनाएंगे, एक, दो तेन और चार तो यह टोटल चार फंदे बन गए एक एजटेच तीन फंदे सीधे क्रीम के सुरी दो फंदे फिर से ग्रीन के बनाएंगे एक दो फिर से तीन फंदे क्रीम बनाएंगे एक दो तेन फिर से दो फंदे green के बनाएंगे एक दो फिर से चार फंदे cream के बनाएंगे एक दो तेन चार तो दिखें फ्रेंट्स एक फंदे edge stitch को छोड़के इन 14 फंदों को फिर से repeat करेंगे तो तीन cream बनाएंगे दो green ऐसे ही बनाते हुए इस रो को complete करेंगे एक फंदे को छोड़ेंगे और इनी को repeat करेंगे फिर से तीन फंदे यहाँ पर cream बनाके आगे बनाते जाएंगे अब आगए हम सीधी तरफ तेरवी स्लाई में तो एक फंदे को हम slip करेंगे और तीन फंदे cream बनाएंगे एक दो तेन फिर एक फंदा green का बनाएंगे फिर पांच फंदे cream के बनाएंगे 1,2,3,4,5 फिर से एक फंदा green का बनाएंगे फिर से चार फंदे cream के बनाएंगे एक, दो, तीन और चार तो देखे फ्रेंट्स एक फंदे को छोड़के ये तीन, तीन छे, तीन तीन नो, तीन चोक, बारा, दो चोद है एक फंदे एच टीच को छोड़के इन ही फंदों को फिर से रिपीट करेंगे अब आगए बैक साइड में चोध मी सलाई पे तो यहाँ पे इस पूरी सलाई को ऐसे धागा अपनी तरफ करते हुए और इसको हम इस क्रीम कलर से पूरी को उल्टा बनाएगे यहाँ पे इसको उल्टा बनाते हुए पूरा करेंगे तो देखे फ्रेंट्स चोधा सलाईयों का डिजाइन है डिजाइन हमारा complete हो चुका है बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन के आया है आप इसको बेबी स्वेटर में डालिए या जैसे blouse बनाते हैं उसके निच्चे border के लिए आप बना सकते हैं बहुत ही प्यारा डिजाइन बन के आएगा कारड़ेगन में डालिए स्वेटर में डालिए 14 रायों में डिजाइन complete हुआ और बहुत ही प्यारा डिजाइन बन के आया है तो देखे फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो मेरी वीडियो पसंद आई हो तो थींक्यू